जी जी जी।
तो हम तो कहते भी आप
नहीं, मैं ये ये गलती मेरे से भी हुई। मैंने धीरे धीरे एक्चुअली लोगों के कान में ये डालना शुरू किया था कि हम गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, हम गलत काम कर रहे हैं। लेकिन
සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
जो हमारे लोगों ने और खास तौर से आप जैसे जो लगातार इंडिया आके और सभी संगठनों को प्रेरित करते थे, उनके साथ रहते थे कि कुछ बात बन जाए, कुछ बाबा साहब ने जो कहा है वो हो जाए, हमारा कारवां रुके ना और आगे बढ़ जाए, तो उसमें कहाँ आपने देखा कि भरोसा कहाँ लोगों का टूटा?
देखिए सुधीर जी, मैं तो जब इंग्लैंड में आया था और मैं पहली बार आकर जहाँ बाबा साहब को पढ़ा, उससे पहले मैं ये समझता था कि भाई शायद किसी देवी देवता की, संत महंत की, पीर की, डेरे की मेरे ऊपर मेहरबानी हो गई है और मैं इंग्लैंड पहुँच गया हूँ। लेकिन जब मैंने सीरियसली ये इसके बारे में विचार किया कि भाई मैं जहाँ कैसे पहुँच गया, वो इंसान जिसके लोगों को कभी गाँव के अंदर भी घुसने की इजाज़त नहीं थी, हमारी तो बस्तियों भी गाँव के बाहर होती थी, तो वो वहाँ से एक मिट्टी ढेले के मकान से उठकर वो विदेश में कैसे पहुँच गया, तो इसके ऊपर मैंने बहुत विचार किया। तो मुझे बाबा साहब की जीवनी पढ़ने को मिली और बाबा साहब का संविधान पढ़ने को मिला। तो मुझे ये एहसास हुआ कि ये तो बाबा साहब ने जो संविधान लिखा, उस संविधान ने हमें बहुत से अधिकार दिए और पहली बार संविधान ने ही हमें जानवरों से, बुरी हालात से निकाल कर इंसानों के लाइन में खड़े किया। हम भारत के लोग बने, हम भारत के सिटीजन बने, सिटीजन बने तो हमें पासपोर्ट मिले और पासपोर्ट मिले तो हम विदेशों में आने के काबिल हुए। तो मेरा जो सारा इंटरेस्ट था वो बाबा साहब Ambedkar के ऊपर हो गया। आ, लेकिन इसके बीच में दो चीज़ें हुई। एक तो मुझे बाबा साहब Ambedkar की सेंटनरी में काम करने का मौका मिला, तो देश विदेश में हमने काफ़ी लोगों के बीच में काम किया। और दूसरा, आ, हम जब बीपी सिंह जी की गवर्नमेंट थी तो उसमें हमने तीन चार शर्तें रखी हुई थी लोकल गवर्नमेंट के सामने, क्योंकि बीपी सिंह जी ने ये ऐलान कर दिया था कि भाई हम इसको ईयर ऑफ सोशल जस्टिस मनाएँगे और सभी के साथ इक्वालिटी का व्यवहार हो, सभी को पूर्ण अधिकार मिले और उन्हीं उन्हीं ने ये मंडल की रिपोर्ट लागू करने का भी किया था। तो वो हमें लगा कि भाई बीपी सिंह जी काफ़ी काम कर रहे हैं, तो हमने बीपी सिंह जी को इनवाइट किया था वो सेंटनरी की कंक्लूजन के लिए कि आप आइए, आप यहाँ आकर कंक्लूड करेंगे तो इंटरनेशनल लोगों को बहुत बड़ा एक हिम्मत मिलेगी कि यस, भारत में सिर्फ गांधी और नेहरू की बात ही नहीं होती, भारत में बाबा साहब Ambedkar की भी बात होती है। तो उसी को लेते हुए उसमें हमने एक शर्त रखी थी कि भाई एक dalit प्रेसिडेंट भी हमारा होना चाहिए। बहुत सी जो बाकी शर्तें थी कि जैसे बाबा साहब का पोर्ट्रेट सेंट्रल लॉबी में लगना चाहिए, बाबा साहब की छुट्टी होनी चाहिए, उसके ऊपर जो जो न्यू buddhist हैं उनको रिजर्वेशन मिलनी चाहिए, उसको कैटेगरी में रिजर्वेशन की में रखा जाए, बाबा साहब के ऊपर कॉइन निकाले जाएं, बाबा साहब की बहुत काफ़ी एक लंबी लिस्ट थी। उसमें एक ये था कि हम चाहते हैं कि भाई एक राष्ट्रपति हमारा शेड्यूल्ड cast से बने। तो उसके लिए उन दिनों में के आर नारायणा जी का नाम काफ़ी चल रहा था। तो के आर नारायणा जी को हमने राष्ट्रपति बनाने में काफ़ी जो सेंट्रली की भूमिका यहाँ विदेशों में जो लोग बैठे थे उनकी भूमिका रही। और उसके बाद में मुझे के आर नारायणा को नाइनटीन सेवेंटी नाइनटीन नाइन्टी फोर को नाइन्टी फाइव को शायद मिलने का मौका मिला। तो उन्होंने जब मिला तो जहाँ के जो डिप्टी हाई कमिश्नर थे, उन डिप्टी हाई कमिश्नर ने मुझे बुला के के आर नारायणा को साथ मेरे लाकर मेरी इंट्रोडक्शन दी कि ये जो लोग हैं जिन्होंने बाबा साहब Ambedkar की बहुत बड़े पैमाने पे सेंटनरी जहाँ मनाई और बीपी सिंह जी की गवर्नमेंट के ऊपर काफ़ी दबाव डाला कि एक हमारा शेड्यूल्ड cast प्रेसिडेंट होना चाहिए, तो आपके प्रेसिडेंट बनाने में इन लोगों ने काफ़ी भूमिका निभाई है। तो के आर नारायणा जी ने अपना प्रोटोकॉल तोड़कर कम से 10-12 मिनट मेरे साथ बात करी और मुझे बहुत सारी बातें पूछी कि कितने लोग हैं, जहाँ क्या क्या करते हैं, कहाँ कहाँ से आए हुए हैं। तो मैंने तो उनको ये बात कही कि हम तो सिर्फ अपनी सेल्फ डेवलपमेंट के लिए जहाँ आए हुए थे। तो उन्होंने मुझे एक बात कही कि ये बातें जो आप कह रहे हैं ठीक है, लेकिन बाबा साहब के अगर मिशन में आप काम करते हैं तो बाबा साहब से दो चीज़ें आपको सीखनी होंगी। एक एजुकेशन, क्योंकि बाबा साहब अगर विदेश में ना आते तो वो कभी भी बाबा साहब Ambedkar ना बनते और ना ही भारत का संविधान बनता। अगर बाबा साहब Ambedkar बाहर आए तो उसको दुनिया का पता चला कि बाहर दुनिया कैसे रहती है। तो हम चाहते हैं कि जैसा काम पाँच छः साल में का काम आपने ये विदेशों में किया, अपने लोगों की चेतना संविधान के प्रति बढ़ाने के लिए, ऐसे ही आप अगर आओ इंडिया में तो मैं चाहूँगा आप इंडिया में काम करो कि वहाँ काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मैं इंडिया आया तो उस, उसके साथ मैं BAMCEF के साथ, मुझे BAMCEF का प्लेटफॉर्म मिला। तो मैंने बीस इक्कीस साल हो गए मुझे, मैंने BAMCEF के साथ काम किया। और मुझे ये कई बार लगता था कि भाई अगर मैं थोड़ा सा अगर इनको फंड दे दूं तो ये इतने लोग इकट्ठे करके लाएंगे, मान लो पांच शहरों में BAMCEF की फंक्शंस होनी है तो कहाँ मैं अ, अकेला कहाँ इतने लोगों को इकट्ठे करूँगा। तो इसमें कोई शक नहीं है कि BAMCEF के लोगों ने बहुत से लोगों को इकट्ठा किया और मुझे प्रेजेंट किया कि देखिए ये बाबा बाबा साहब का वो सिपाही है जिसने देश विदेश में बाबा साहब के बारे में काम किया है और आज आपके बीच में भी आ रहा है। और एक अच्छा बिजनेस के नाते वो लोगों को एक मैसेज भी देते थे कि अगर मान लो मिस्टर बहल आ, एक विदेश में जाकर व्यापारी बन सकता है तो आप क्यों नहीं बन सकते। <clears throat> तो मुझे भी लगता था <clears throat> कि ये जो मोटिवेशन है, ये जो इंस्पायरेशन है, ये मेरे लोगों के बीच में जाएगी और मेरे लोग आ, बहुत बढ़िया तरीके से अपने आप को एजुकेशन की तरफ ज़्यादा पुश करेंगे और अपने बच्चों को एजुकेशन की ज़्यादा पुश करेंगे और जितनी अच्छी एजुकेशन लेंगे उनके सामने कई और रास्ते खुलेंगे, बिजनेस के रास्ते खुलेंगे, अच्छी पोस्ट के रास्ते खुलेंगे और आ, कई ढंग से ये अपने आप सेल्फ डेवलपमेंट जिसको हम कहते हैं वो सेल्फ डेवलप हो जाएंगे। लेकिन दुख इस बात का हुआ कि भाई जो काम मैंने सोचकर उनके साथ सहयोग इतना किया था वो काम उन्होंने बहुत बड़े पैमाने पे किया, लोगों के अंदर चेतना बहुत आई, जे आई, लेकिन जो मसला हम हल करना चाहते थे कि एक एक संविधान में लिखा हुआ अधिकार जो है हमारा वो बच सके, वो बचा नहीं है। उनके इतने संगठन, इतने पावरफुल संगठन होने के बावजूद भी जो संविधान है वो सारा चला गया। और मैं अपने, मेरी अपनी मान्यता ये है कि भाई मैं संविधान को सबसे ज़्यादा ताकतवर और सबसे ज़्यादा पवित्र किताब मानता हूँ। इसलिए संविधान की अवहेलना हो या संविधान के बीच में दिए हुए अधिकारों को लागू ना किया जाए, इसका सबसे मुझे दुख रहता है। इसीलिए मैं समझता हूँ कि जिस पर्पस के लिए हम, मैंने BAMCEF या मूल निवासी संघ या और भी बहुत सी संस्थाएँ हैं, उनको साथ सहयोग दिया, लेकिन किसी ने भी संविधान के अंतर्गत लिखे हुए जो हमारे अधिकार हैं उनको बचा नहीं पाए। धन्यवाद।
बहल सर, आपकी आँखों के सामने ही BAMCEF जो लोगों को इकट्ठा करता था वो खुद टूटने लगा, तो इसके टूटने के वजह से जो लोगों में मायूसी आई और जो इसके टूटने के कारण रहे, तो जैसे लोग, आप जैसे लोग जो पूरी मेहनत करते थे, बाहर से आते थे, आइकॉन थे और पैसा मदद पूरा करते थे, और आपकी वजह से हजारों लोग वहां जुड़े हुए अभी भी हैं, जैसा कि मैसेज आता है, और उन तक ये बात नहीं पता है कि ये किस कारण से टूट जाती हैं, क्यों भरोसा का लोग, लोगों का भरोसा उठ जाता है। इस बारे में जो आपके यहाँ फॉलोवर हैं, जो आपको देख के जुड़े और जो आपको आज भी आइकॉन और आइडल मानते हैं और बाबा साहब का सच्चा सिपाही मानते हैं, उन तक तो कोई मैसेज आपका गया नहीं, क्या कहना चाहेंगे उनके लिए?
देखिए, मैं आ, मेरा मकसद किसी की ना निंदा करने की है तो ना किसी को छोटा दिखाने की है। मेरा सिर्फ ये है कि जिस पर्पस के लिए ये संस्थाएं बनी थी, अगर वो पर्पस हमारा हल नहीं हुआ तो हमें आ, हमने प्रयास भी किया था, आज से पाँच छः साल पहले हमने ये प्रयास किया था, मैंने स्वच्छ राम जी के साथ था, तो हमने ये बॉम्बे में प्रयास किया था कि भाई सभी संगठनों को इकट्ठा करके इनकी यूनिफिकेशन की जाए, और उस यूनिफिकेशन में कुछ लोग आए कुछ नहीं आए, लेकिन वो बात बन नहीं पाई। तो मुझे ये ध्यान में तभी से आना शुरू हो गया था कि भाई ये लोग अपनी अपनी ईगो, अपना अपना अहंकार, अपना अपना जो काम है उसका फल मुझे ही मिले, उसका मैं ही फ्रंट लाइन में रहूं, कुछ ऐसी इनके अंदर भावना पैदा हो गई है जो इनको इकट्ठा होने से रोक रही है, और इकट्ठे नहीं हो रहे इसलिए हम आगे नहीं बढ़ रहे, इसलिए हमारे जो राइट्स हैं वो बच नहीं पा रहे। पैसा देने की तो मुझे दिक्कत कभी ज़्यादा कोई आई नहीं थी कि जितना का पैसा वो मांगते थे मैं उसमें दे देते थे, लेकिन समस्या ये थी कि जिस पर्पज के लिए वो पैसा दिया जाता था, जिस पर्पज के लिए मैं आता था, कई बार आप अंदाजा लगाएं, जितने भी लोगों ने मेरे साथ काम किया होगा वो बताएंगे कि ऐसी ऐसी बस्तियों में मैं गया जहां सांस लेना भी बड़ा मुश्किल था। मेरा सिर्फ पर्पज वहीं यही होता था कि मैं उस बस्ती में जाऊंगा, लोग मुझे देखेंगे, लोग अपने बच्चों को एजुकेशन की तरफ मोटिवेट करेंगे, उनको लगेगा कि अगर ये पंजाब का भंगी का बेटा एक बिजनेसमैन बन सकता है तो हमारे बच्चे भी बिजनेसमैन बन सकते हैं, बाहर जा सकते हैं, दूसरे देशों में जा सकते हैं। ये मेरा मोटिव रहा उसके बीच में काम करने का। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत से लोग तो वैसे ही निराश होकर आज बैठे हैं जो BAMCEF में काम करते थे, बहुत से लोग, लेकिन बहुत से लोग जो आज भी जुड़े हुए हैं उनसे भी मैं ये आग्रह करना चाहूँगा कि भाई मैं आपको ये नहीं कहता कि आप काम नहीं कर रहे, लेकिन वो काम जिस पर्पस के लिए आप कर रहे हैं, जिस गोल को आप अचीव करने के लिए वो काम कर रहे हैं, इसको जरा रिव्यू करो कि अगर वो काम नहीं हो रहा तो हमें और रास्ते ढूँढने चाहिए। आँखें बंद करके जो रास्ता किसी मंजिल पे हमें लेके नहीं जा रहा उसी रास्ते पे चलते जाना, ये कोई अक्लमंदी की बात नहीं है। तो इसीलिए मुझे, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको रिव्यू करो कि अगर आपको लगता है, क्योंकि मैं तो जब BAMCEF में आया था तो BAMCEF ये कहती थी कि we are non political, we are non religious, ना हम धर्म की बात करेंगे और ना हम पॉलिटिक्स की बात करेंगे। लेकिन धीरे धीरे मैंने देखा कि भाई सभी जो इनके संगठन के टुकड़े हुए वो सारे धीरे धीरे सारे पॉलिटिक्स में घुस गए हैं। तो सेल्फ डिफीटिंग डिफीटिंग जिसको मैं कह सकता हूँ कि उन्होंने अपना जो गोल था वो तो खुद ही सेल्फ डिफीट कर दिया। इसलिए मुझे कई बार दिक्कत होती है कि भाई जो लोग हमें शिक्षा देते थे कि हम छः हजार सात सौ तरतालीस जातियों को इकट्ठा करेंगे और एक बहुत बड़ा संगठन बनाएँगे, लेकिन वो आज खुद ही कई टुकड़ों में बट गए हैं। इसकी तरफ जो उनके साथ लोग काम करने वाले हैं उनको भी मैं ये आग्रह करता हूँ, विनती करता हूँ कि आप सोचिए और देखिए, इसको, इसका नाप तोल करें कि क्यों नहीं हम इकट्ठे हो रहे, क्यों नहीं हम संविधान बचा रहे और क्यों नहीं हम अपने बच्चों की शिक्षा के राइट्स बचा रहे, अच्छी अच्छी शिक्षा देकर उनको देश विदेश में भेजकर या अच्छी अच्छी बिजनेस में क्यों नहीं जाने के लिए बोल रहे, इस पे विचार करेंगे। इसलिए जब से मैं ये बातें उनसे सवाल करना शुरू कर दिया है, उनको ये बातें पूछनी शुरू कर दी कि भाई आप जो कर रहे हैं उससे क्या अचीव होगा, आ, मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, I can not see any light of the end of the tunnel. तो वो थोड़ा थोड़ा मेरे से भी परेशान, क्योंकि जो भी सवाल करता है, ये भारत की एक बहुत आ, कड़ी सच्चाई है कि जो जिसको भी आप सवाल करते हैं वो आपको या तो आपको किनारे कर देता है या आपसे किनारा कर लेता है। धन्यवाद।
बहल सर, BAMCEF के अंदर जब लोग टूटते हैं और वो संगठन टूटता है तो क्या वो लोगों से और जो उसके साथ सहयोग करने वाले हैं या उनके पदाधिकारी हैं, क्या वहाँ कोई प्रोसीजर है टूटने का, या किस तरह से टूट जाते हैं वो लोग बिना पब्लिक को बताए हुए? उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ, क्योंकि लोगों को लगता है कि टूटने का प्रोसीजर कुछ अलग तरह का है।
जब तक मैंने देखा था कि सबसे पहला जो एक ब्रेक मैंने देखा था कि वामन मेश्राम साहब जब प्रेसिडेंट बने हुए थे तो मैं भी उनके साथ था, तो उन्होंने समैया जी को, डीजे समैया जो गुजरात के हैं और बहुत बड़े नेता थे और बहुत फाउंडर मेंबर्स थे BAMCEF के, उनको संगठन से निकाल दिया। और संगठन से निकाल दिया तो मैंने जब वामन मेश्राम एक नेशनल कन्वेंशन लेने के लिए लंदन में आए हुए थे, उनके साथ में डी डी कल्याणी भी थे और वीर सिंह जी भी थे, तो ये मेरे घर पे ही ठहरे हुए थे। तो उनसे मैंने ये पूछा कि भाई मुझे बताओ कि भाई कौन सी बात हो गई कि इतना कमिटेड और इतने अरसे से BAMCEF में काम करने वाला और फाउंडर मेंबर, और आपने ऐसे उसको बाहर निकाल के फेंक दिया जैसे मक्खन से बाल को निकाल के फेंक देते हैं। तो उन्होंने मुझे ये कहा कि भाई आ, हम तो कुछ वीर सिंह जी का और कल्याणी जी का ये कहना था कि भाई हम तो मिट्टी के माधव हैं, जहाँ कोई पूछता पूछता नहीं है, खा मखा की छोटी मोटी कमेटियां बनी हुई हैं, लेकिन इसका जवाब तो वामन मेश्राम ही दे सकता। जब मैंने उससे पूछा तो उसने मुझे कहा कि आप पंजाब का एक साथी था शंकर दास, तो आप शंकर दास जी से जाके पूछे। मैंने उससे ये कहा कि भाई जहाँ से मैं उससे टूटा, भाई तुम नेशनल प्रेसिडेंट हो, मैं इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर हूँ, जब हमारे बीच में ही एक दूसरे के बीच में ही ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जहाँ सच्चाई नहीं है एक दूसरे को बताते, तो फिर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। तो वहां से मुझे ये अंदाजा हुआ कि भाई जो लोग भी एक बार फ्रंट लाइन में आ जाते हैं वो कोशिश करते हैं कि जो भी उनको सवाल करता है उनको अनडेमोक्रेटिकली इधर उधर कर देते हैं। कोई वहां डेमोक्रेसी का है नहीं। इवन जो जहां तक भी मैंने तो देखा है, मैंने इलेक्शन भी उनकी होती देखी है कि उनमें कोई भी डेमोक्रेटिक ढंग से कोई इलेक्शन नहीं होती, और अगर हो भी जाती है तो उसको कोई स्वीकार नहीं करता। अल्टीमेटली जिसको एक बार आपने चेयरमैन बना दिया वो यही कसम लेकर आता है कि भी मैं अब चेयरमैन बन गया हूं, अब चेयरमैन ही मरूंगा। तो ये मुझे दिखाई दे रहा है बी डी बोरकर के साथ भी, ये दिखाई दे रहा है मेश्राम के साथ भी, या और छोटे छोटे जो तीन चार गठन है उनके साथ भी, कि ये ये एक अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने का, जहाँ अपनी अपने आप को सेल्फ प्रमोशन के तरीके से कि जो भी आपको सवाल करे या जो भी आपको क्रॉस करके आगे निकलने की कोशिश करो, उसको अलग कर दो। ये मैंने BAMCEF में देखा, इसीलिए मैंने BAMCEF को से थोड़ा स्टेप बैक कर गया मैं।
हाँ बहल सर, अगर एक किसी बड़े संगठन के दो या तीन टुकड़े होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि उनमें से एक तो खराब होगा, एक सही होगा या दोनों खराब होंगे, दोनों तो सही नहीं हो सकते। अगर दोनों सही होते तो वो टूटते क्यों? तो बाप तो BAMCEF के कार्यकर्ता ये प्रश्न नहीं उठाते कि कौन खराब है कौन गलत है, उनको क्या कोई जानकारी नहीं होती?
ये बात आप सही है।
क्या इसके बारे में क्या, वहाँ क्या रहता है माहौल?
देखिए, जब तक मैं इस संगठन के बीच में काफ़ी सक्रिय था तो मैंने ये देखा है कि भाई बहुत से लोग जो मान लो मेंबर्स हैं या सीनियर मेंबर्स भी हैं, वो भी आ, इस चीज़ पे कोई ज़्यादा ज़ोर नहीं देते कि भाई हमारे अंदर डेमोक्रेटिक इलेक्शन होनी चाहिए, हमारे अंदर डेमोक्रेटिक हो, हर चीज़ की ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, पैसा कहाँ से आया, कितना खर्च किया, कितने कैसे खर्च किया, ये सारा। तो आ, मैं ये नहीं कहता कि वो नहीं करते, वो अपने अपने ढंग से उनको जैसे लगता है वो करते रहे, लेकिन मुझे कई बार जो ऐसा लगा कि जो लोग सवाल करते हैं उनको ही दरकिनार कर दिया जाता है, वो अलग करके उनको मजबूर कर दिया जाता है कि वो अपना अलग से संगठन बना लें। उनको अपने मेन संगठन में स्पेस नहीं दी जाती, जगह नहीं दी जाती कि वो वहाँ रहकर ही अपना टैलेंट, अपना जो योगदान है पूरे तरीके से कर पाए। इसीलिए वो संगठन टूट के एक से दो हो जाते हैं।
तो अभी जो कार्यकर्ता जैसे, क्योंकि कई सारे जो आपकी वीडियो जा रही हैं उन वीडियोस में कई सारे कमेंट हैं, उसमें ये कि हमने आपको बहल सर को हमने वहाँ पर देखा कार्यक्रम में और उनको देख के हमें प्रेरणा मिली और हम जुड़ गए, और उन कार्यकर्ताओं को पता नहीं है कि वहाँ सिस्टम क्या चलता है। वो तो ये मान के चलते हैं कि बहल सर जैसे लोग हैं या और भी जो अच्छे लोग हैं वो वहाँ जुड़े हुए हैं और उसका बाकायदा एडवोकेसी कर रहे हैं, तो वो जुड़ जाते हैं और अपना पूरा फेथ देते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए क्या करना चाहिए, क्या मैसेज देना चाहिए ताकि वो अपने वहाँ पूछना शुरू करें या बात करना शुरू करें या उनको सही जानकारी मिले, क्या तरीका निकालें इसका?
देखिए सुधीर जी, मैं ऐसे सोचता हूँ कि हमारी जो सारी लड़ाई है, जो बाबा साहब ने इतनी बड़ी लंबी लड़ाई और इतनी बड़ी कुर्बानी दी हमारे लिए, वो सिर्फ मान सम्मान के लिए उनकी लड़ाई थी कि भाई हमें प्रॉपर मान सम्मान मिलना चाहिए, रोटी एक कम भी मिल जाए तो कोई चिंता नहीं, लेकिन हमारे मान सम्मान में कमी नहीं आनी चाहिए। तो अगर जो लोग इसमें जुड़ते भी हैं वो भी मान सम्मान चाहते हैं। और मैं भी मान सम्मान चाहता हूँ। मैं इसलिए नहीं आता था कि भी कोई आ, मुझे मंच पे बिठाकर मेरी चर्चा कर दे जाए, ऐसा कर दे जाए, मेरे बीच में नहीं था। मैं तो पैदल चल चल के ऐसी ऐसी बस्तियों में भी घूमता फिरता रहता था ताकि लोगों के बीच में मेरा मैसेज आए, मैं बाबा साहब को समझा सकूं। ये जो आप सवाल कर रहे हैं कि भाई मुझे देखकर वो लोग साथ में जुड़े, तो आज मैं ये एक मैसेज भी दे सकता हूं कि भाई अगर मैं निराश हूं तो आप भी सोचिए कि क्या वो काम मैंने इसलिए छोड़ दिया कि भाई वो मेरी इज्जत नहीं कर रहा है। मेरी इज्जत तो आज भी बहुत है, लेकिन मैंने इसलिए उनको छोड़ा कि उनका जो रास्ता है, उनका जो काम करने का तरीका है वो ठीक नहीं है और वो अब पॉलिटिकल अपनी पार्टीज बना के अपने अपनी सत्ता में जाना चाहते हैं। तो समाज का क्या होगा? जिस समाज को बनाने के लिए जिस छह हजार सात सौ तरतालीस जातियों को इकट्ठा करके एक बहुत बड़ा सामाजिक संगठन बनाने का वो सोच रहे थे, उसका क्या होगा? तो ये हर एक इंडिविजुअल इसके ऊपर अपना विचार करे। मैं तो किसी को नहीं कहता कि भाई आप आ, किसी संगठन को इसलिए छोड़ दो को मैंने छोड़ दिया, लेकिन आप उसका रिव्यू करें। आपको लगता है कि ये संगठन सही रास्ते पे जा रहा है तो आप जुड़े रहें। आपको लगता है कि ये संगठन दिशाहीन हो गया है तो आप उसको छोड़ दीजिए। फिर उस ऐसे संगठन को ढूंढिए जो आपको लगता है कि आपको सही डायरेक्शन में ले जाएगा। धन्यवाद।
बहल सर, वहाँ इतने सारे विचारक लोग थे, उनको कभी कलेक्टिव एफर्ट जिसको संघ बोलते हैं और जिसका पुराना सिस्टम रहा है, और जो बाबा साहब ने भी कहा कि ऑर्गेनाइज का मतलब इकट्ठा होना, क्योंकि बाबा साहब ने ये तो नहीं कहा होगा कि आप हजारों संगठन बना के इकट्ठा होना शुरू करें। हजारों संगठन बना के तो आदमी बिखरता है, इकट्ठा नहीं होता। तो वहां कभी कभी आप जैसे वहां बैठे हो, जो प्रोमिनेंट लोग हैं, तो उनको कभी ये विचार नहीं आया कि एक साथ हम संघ के रूप में पूरे भारत में इकट्ठे हों और एक ही छत के नीचे रहें और एक बड़ा घर हमारा हो, ये आइडिया उनको कभी आया नहीं इस तरह का?
आ, मैंने जो देखा है कि भाई चाहते तो सभी हैं, जो आपने सवाल किया है कि भाई हमारा एक बहुत बड़ा संगठन हो और बहुत शक्तिशाली हो, आ, और हम बहुत से अपने जो मसले हैं, अपने आने वाले बच्चों के जो हमारे अधिकार हैं संविधान में, उन सभी को बचा पाएं। ये सारे सभी लोगों की सोच है, मेरी भी सोच थी, उनकी भी सभी लोगों की सोच है जो BAMCEF में काम करते रहे हैं। लेकिन BAMCEF में बहुत से लोग अच्छे अच्छे काम करने वाले हैं, बहुत अच्छी कमिटमेंट है उनकी, लेकिन उनको स्पेस इसलिए नहीं दी जाती कि जो फ्रंट लाइन पे बैठे हैं वो सोचते हैं कि भाई पीछे वाला जो है वो हमारे आगे निकल जाए, ऐसा हम होने नहीं देंगे। तो उससे ये समस्याएं खड़ी हो रही हैं जो आप कह रहे हैं। वरना जब वो एनुअल कॉन्फ्रेंस करते हैं तो बहुत बहुत अच्छे स्पीकर, बहुत बहुत अच्छे एनालिसिस करने वाले लोगों को बुलाते हैं, वो करते हैं, समझाते हैं, लेकिन वो फ़ंक्शन तक ही सीमित रह जाता है, वो पब्लिक के बीच में नहीं उतर पाता। जो मान सम्मान, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ब्रदरहुड, जहाँ आप लिबर्टी की जो बात करते हैं, जो संविधान ने हर एक को दी हुई है, उसकी प्रैक्टिकली वहाँ प्रैक्टिस होती नहीं है। इसलिए मुझे लग रहा है कि हम जिस रफ्तार से हमें बढ़ना चाहिए था, BAMCEF को बढ़ जाना चाहिए था, और तीस चालीस साल हो चले हैं उसको काम करते हुए, तो इतने में तो हमें बहुत बहुत बड़े पैमाने पे बहुत बड़ा आज संगठन होना चाहिए था, जो मनुवाद को समझ लो, जहाँ आप आरएसएस को समझ लो, उसके कंपेटेबल होना चाहिए था, लेकिन हम नहीं हुए। आज तो मैं हालात ऐसे देख रहा हूँ कि एक एक सीट के लिए, पॉलिटिकल सीट के लिए या एक एक पोजीशन के लिए लोग कैसे गिड़गिड़ा रहे हैं, तो ये बड़ी गिरावट हो गई है। अच्छा बनने की बजाय हम टूट के छोटे हो गए हैं।
बहल सर, ये जो अभी we the people समण संघ में आप लगातार अपना चार चार पाँच पाँच घंटा रोज दे रहे हैं और फिर दोबारा से आपने कमर कस ली है कि जितने भी लोग हैं सब इकट्ठे हों, तो इसमें क्या फ्रेशनेस पाते हैं और इसमें क्या बैरिकेड्स पाते हैं कि ये संघ कहीं संगठन ना बने, उसकी क्या संभावना देखते हैं और अगर ऐसा होता है तो उसके रोकने के क्या प्रोसीजर इधर है?
देखिए, बाबा साहब जी कहते हैं जब ना ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज का मतलब बाबा साहब इस कंसेप्ट को लेते थे कि भाई जैसे ऑर्गेनाइजेशन, जैसे बॉडी है हमारी, बॉडी के अंदर जो जितने भी ऑर्गन हैं वो अगर अच्छे तरीके से काम, ऑर्गेनाइज तरीके से काम करते हैं तो बॉडी ठीक चलती रहती है और हर मंजिल पे पहुँचती रहती है। अगर उनमें से एक ऑर्गन भी डिसेबल हो जाए तो तकरीबन सारी बॉडी डिसेबल्ड हो जाती है। इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग काम करते हैं, अगर वो डिसेंट और ईमानदार तरीके से ऑर्गेनाइज्ड होके काम करते रहे तो वो ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ती रहती है। लेकिन अगर उसके अंदर डिसऑनेस्ट और गलत भावनाओं के लोग बढ़ जाएँगे, जहाँ वो डिसऑर्गेनाइज होके काम करेंगे, तो फिर वो आगे नहीं बढ़ पाएगी। समण संघ में मैंने ये जब से मैं आपके साथ जुड़ा हूँ, जहाँ जब से पहले बात आपसे बात हुई थी पिछले आठ महीने से, आ, कुछ इसके तौर तरीके मैंने ऐसे देखे हैं जो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। एक तो आपका जो जो कॉन्सेप्ट है इसमें कि भाई कोई हमारा नेता नहीं होगा, मंच नहीं होगा, फूल माला नहीं होगी, तो किसी कोई भी आदमी जो ऐसी भावनाओं वाला है कि भाई मुझे वहाँ फूल माला मिलनी चाहिए, मंच मिलना चाहिए, माइक मिलना चाहिए, तो वो इसकी तरफ आता ही नहीं है। जितने लोग मैं देख रहा हूँ आपके पिछले सात आठ महीने से इसमें आते हैं, वो एक मिशनरी भावना से आते हैं कि भाई हम इसमें ऑर्गेनाइज होके अच्छे तरीके से काम करेंगे तो हमें अपने मकसद को हल हासिल करने के लिए कोई रोक नहीं सकता। जहाँ कोई चंदा नहीं है आने के लिए, जहाँ कोई चंदा किसी से माँगता नहीं है, और अगर किसी को छोड़कर जाना भी है तो जहाँ कोई पनिशमेंट नहीं है, उसके प्रति हम कोई दुर्व्यवहार नहीं करते, हम उसको उसकी निंदा नहीं करते। तो इसलिए मुझे ये लग रहा है कि ये जो संघ है इसमें बहुत सी वो चीज़ें जो गलत हमारे से हुई दूसरे संगठनों में, वो ये सारी सुधार करके ये संघ अपने आप को अभी लॉन्च किया है। इसने मुझे लग रहा है कि साल के बाद इसकी हम एनालिसिस करेंगे कि भाई हम कितना कामयाब हुए हैं, कितना अभी और कामयाब होने के लिए हमें आगे बढ़ना है। तो मैं समझता हूँ कि भाई अगर लोग ईमानदारी से काम करना चाहते हैं, अगर अपने बच्चों के लिए भारत के संविधान में दिए हुए अधिकारों की रक्षा करनी चाहते हैं, अगर भारत के संविधान में दिए हुए अधिकारों की अवहेलना करने चाहते हैं तो उसको उनका आनंद लेना चाहते हैं, तो उनको समण संघ में आ जाना चाहिए। जो समण संघ कोई विदेश का संघ नहीं है, ये हमारे पुरखों का ही बनाया हुआ एक संघ है। जब मुझे ये बड़ी अच्छी बात लगती है और इसकी जो आप गोल ले रहे हैं कि बी द पीपल के हम भारत के लोग इकट्ठे होंगे, भारत के लोगों की समस्याओं के ऊपर चर्चा करेंगे, भारत के लोगों की समस्याओं का कैसे आ, आ, उसका सोल्यूशन निकालेंगे। तो सारा कुछ भारत के लोगों के साथ ही जुड़ा हुआ है और भारत के लोग इस संघ में आएँगे तो मुझे लगता है कि वो बहुत जल्दी कामयाब हो जाएँगे।
बहल सर, इसके समण संघ के जो हाउस लगते हैं जहाँ सभी लोग मिलकर निर्णय करते हैं, उसमें आपने बैठक अटेंड की है, उसके माहौल को देख के आपको क्या लगता है कि ये जो कलेक्टिव डिसीजन वाला जो पार्ट है, क्या आप ऐसा फील करते हैं कि हाँ I have the power to make any proposal, to place any proposal, उस तरह का भाव आता है क्या मन में?
जी हाँ, ये बात जो आप कह रहे हैं, ये मैं बार बार महसूस करता हूँ कि भाई अगर संघ की सबसे पहली तो ये मानता है कि भाई जो भी आप चाहते हैं कि संघ जिस डायरेक्शन में जाए या जो प्रपोजल आप के मन में है वो आप संघ के जो स्पोक्स पीपल हैं, स्पोक्स पीपल मीन जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनके बीच में रखो। अगर वो बहुमत से पास हो जाती है तो आपको सब आपका वो प्रोजेक्ट मान लिया जाएगा। अगर वो रिजेक्ट हो जाती है तो आपको स्वीकार करना पड़ेगा कि ये अच्छा नहीं था, उसमें चेंजेस करो, सुधार करो, फिर लाओ, फिर अच्छा हो सकता है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि जैसे आपने डॉक्टर्स का एक बना दिया है, लेडीज़ का भी विंग बना दिया है, इंटरनेशनल लोगों का एक विंग बना दिया है, और फिर आप उसमें प्रोफेसर्स का है, टीचर्स का है, बिजनेस वालों का है। धीरे धीरे ये सारे जो घटक दल आप बना रहे हैं, ये अपना अपना जौहर दिखाएंगे, अपने अपने फील्ड में माहिर होकर बाकी सारी कम्युनिटी को भी उस रास्ते पे चलने के लिए एक डायरेक्शन देंगे। और मुझे लग रहा है कि BAMCEF में हम देख रहे थे कि भाई या दूसरी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनमें आ, सिर्फ एक ही रहता है कि भाई हमने ये जो धार्मिक है कि भाई हमने धर्म पे बात करनी है और किसी पे बात नहीं करनी। और दूसरे ये लोग थे कि भाई हमने पॉलिटिकली बात करनी है, हम और किसी पे बात नहीं करेंगे। लेकिन समण संघ में मैं देख रहा हूं कि हमारी हर उस समस्या के ऊपर बात होती है आ, आ, जो हमें हमारे समाज को या हमारे आने वाले बच्चों को को परेशान करने वाली है, ताकि हम उसमें कैसे सुधार कर पाए। और इसमें ट्रांसपेरेंसी जो है मुझे बहुत अच्छी लगती है कि लोग जो आते हैं वो एक दूसरे की इज्जत करते हैं, एक दूसरे को अकोमोडेट करते हैं और एक दूसरे के साथ चलने की कि कौन किसी के पीछे खड़ा है, कौन किसी के आगे खड़ा है, इसकी कोई चिंता ज़्यादा नहीं करते और रल मिल के आगे बढ़ रहे हैं। मुझे लग रहा है कि ये बहुत बढ़िया आपके लॉज हैं, जहाँ कानून आपने आपने जो इसके संघ के नियम बनाए हैं वो बहुत अच्छे हैं। और अगर हम इन्हीं नियमों पे चलते रहेंगे तो मुझे लग रहा है कि भाई हमें कामयाब होने से कोई रोक नहीं पाएगा।
हाँ बहल साहब, जैसा कि आपको पता है कि 26 जनवरी से वीकली इसकी समीक्षा होगी। एक साल, अभी आपने कहा था ना कि साल में हम मुड़ के देखेंगे, तो साल तक तो बहुत लेट हो जाएगा, आप तो हर गलती को हर हफ्ते पकड़ेंगे।
जी,
तो ये ये आपको कैसा लगता है कि हर हफ्ते पूरी लोगों को ये बताया जाएगा कि संघ अभी तक कितना काम कर चुका है, पहले कितना किया और हर व्यक्ति ने कितना काम किया है, इससे क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा?
इससे बहुत और भी बढ़िया हो जाएगा, बजाय कि हम साल भर गलतियाँ करते रहें और साल के एंड में जाकर पता चले कि भाई हम गलती कर रहे थे। उससे अच्छा है कि हमें <laughs> एक वीक के बाद ही पता चल जाए कि हम ये गलत कर रहे हैं, ताकि हम उसमें बहुत जल्दी सुधार कर लें और सही रास्ते पे आ जाएँ। तो ये तो मुझे लगता है कि भाई ये बहुत अच्छी है। बल्कि तो होना ये चाहिए कि मैं तो कई बार आ, सारा दिन में जब काम करता हूँ और शाम को बैठ के उसका मूल्यांकन करता हूँ कि भाई मैंने कौन सा अच्छा काम किया, कौन सा बुरा काम किया, कहाँ मुझसे गलती हो गई, कहाँ, ताकि वो दूसरे दिन आ, उस गलती से मैं बच सकूँ। तो हाँ, एक एक हफ्ते में मतलब अगर आप एक हफ्ते के बाद हम इसकी समीक्षा करेंगे तो मुझे लग रहा है ये बहुत ही अच्छा एक और प्रिंसिपल है जिसको हमें बहुत जल्दी अडॉप्ट करके आगे बढ़ना चाहिए।
एक आखिरी प्रश्न पूछूँगा आज के लिए आपसे। <clears throat> बैल साहब, ये जो समण संघ में पहले पुराने समय से भी जब से नियम बने चले आ रहे हैं, तब से कभी भी पब्लिक से पैसा नहीं लिया गया
जी।
और वही नियम यहाँ अडॉप्ट किया गया है। अच्छा, समण संघ बहुत स्मूथली चल रहा है, आप देख रहे हैं कि यहाँ पब्लिक को जोड़ने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं पड़ रही है और ना ही अकाउंट कभी इसमें खोला जाएगा। मगर खबरें जो आ रही हैं बाहर से वो बड़ी इंटरेस्टिंग आ रही हैं कि कुछ लोग बड़े अजीब अजीब सी बातें कर रहे हैं, बल्कि कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि भाई आप भाड़ में जाओ, आप पैसा लो या मत लो, मगर आप हम हमारे लोगों को, हमारे संगठनों को या पब्लिक को क्यों मना कर रहे हो कि भाई इकट्ठा होने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं है, इसलिए पैसे ना दें और पैसा हमारे लिए जहर है, पैसे की वजह से हम टूटे ज्यादा हैं। इस पे आपके मैं थोड़े से व्यूज लेना चाहूँगा।
देखिए, जब से मैं समण संघ के साथ जुड़ा हूँ नेशनली और इंटरनेशनली, मुझे तो किसी ने आपके मेंबर ने पैसा मांगा नहीं है और ना ही कोई ऐसा प्रपोजल दिया है कि भाई हमें यहाँ पैसा इकट्ठा करना है। इसलिए मैं दावे से कह सकता हूँ कि भाई जो जो सिद्धांत आपने जो बनाया है कि भाई ना हम पैसा लेंगे और ना पैसा किसी को लेने देंगे, ये बहुत बढ़िया है और अच्छे तरीके से आठ आठ महीने से काम कर रहा है। मुझे कुछ कोई इसमें शक नहीं है कि भाई आगे नहीं काम करेगा, इसी पे काम करता रहेगा। बहुत से जो संगठन हमारे बने और बहुत से नेशनल और इंटरनेशनल लोग जो उन संगठनों को साथ दिया, वो यही सोच के दिया था कि ये संगठन बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे और आ, हमारे संविधान के ऊपर जो दिन ब दिन अटैक हो रहा है या उसके आ, हकों के ऊपर कमी हो रही है उसको बचाएँगे। अब उन उन्होंने नहीं बचाया तो लोग उनके ऊपर सवाल खड़ा कर रहे हैं। जब अगर उनको पैसे नहीं दे रहे हैं तो ऑब्वियसली उनको थोड़ी तकलीफ तो होगी इस बात की कि भाई बड़ा स्मूथली हमारा काम चल रहा था, हमारी दुकानदारी बड़ी अच्छी चल रही थी, ये बीच में समन संघ आ गया और इसने हमारी दुकान में एक सेंध लगा दी है, गड़बड़ी कर दी है, तो उनको होगी, लेकिन वो अपना काम करते रहे। सुधीर जी, मैं समझता हूँ हमें अपना काम करना चाहिए। अब मैदान जंग में है, देखते हैं कौन जीतता है कौन हारता है।
<laughs> हाँ नहीं, मैदान जंग में तो वही जीतेंगे जो सच्चे होंगे और ईमानदार होंगे, जिनकी नीयत अच्छी होगी।
वही वही तो बात।
चलिए अच्छा बहल साहब, आपके पास में अभी दो चार मिनट का टाइम हो तो पंजाबी में दो तीन मिनट का रिकॉर्ड कर लें अगर टाइम हो।
मैं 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 अभी मैडम खड़ी है, मुझे लेके जाना है।
हाँ मुझे सारा देख लिया, सारा देख लिया था।
हाँ, तो मैं मैं इससे पहले कि मेरा आना जाना ही बंद कर दे यहाँ, तो
हाँ, नहीं <laughs> नहीं, नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट टाइम करेंगे। कल छब्बीस तारीख है, कल आप पंजाबी में नहीं, कोई किसी और से बोल।
कल कल हाँ हाँ कल मैं जरूर पंजाबी में करूँगा। मैं ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपने आज हिंदी का छेड़ दिया तो वो पंजाबी पे छूट गया।
नहीं, हिंदी का तो मैंने इसलिए छेड़ा था कि ये ये दरअसल क्या है ना, जो आप बोल रहे हो, जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये तो पाँच सात सात साल पहले आनी चाहिए थी। लोगों को जानकारी, हमारे लोगों को जानकारी नहीं है।
जी।
हमने जब जहां जहां भी काम किया, उन लोगों ने खूब चीट किया। अच्छा, हम तो साथ, हम तो अलग बैठ गए कि ये तो बदमाश आदमी है, मगर हमारे अलग बैठने से जो हमारे साथ जुड़े हुए लोग थे वो फंस गए।
हम्म। जी जी जी।
उन्होंने कहा जी कि सुधीर जी ने काम किया, हम सुधीर, अच्छा उनको कोई पदवत दे दिया, वो लालच में पड़ गए और वो उनकी पैसे भी कट गए और सात आठ साल उनको वो मोड़ते मारते रहे। उसके बाद में कह रहे जी आपने पहले छोड़ दिया, हमें क्यों नहीं बताया। <laughs> तो हम तो कहते भी आप
जी जी जी। नहीं, मैं ये ये गलती मेरे से भी हुई। मैंने धीरे धीरे एक्चुअली लोगों के कान में ये डालना शुरू किया था कि हम गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, हम गलत काम कर रहे हैं। लेकिन मैं भी ऐसा था कि भाई अब दो दिन के लिए आया, दो दिन इधर उधर बातें करी, फिर भाग गया अपने बिजनेस के लिए, ओ फिर वो वहीं का वहीं छूट गया। उसमें कंसिस्टेंसी जो होनी चाहिए थी, निरंतरता, क्या आप हिंदी में निरंतरता कहते हैं ना, कि अगर मैं एक साल रुक जाता, एक साल लगातार मैं वो उसकी धुम्मस करता रहता, उसकी बातचीत करता रहता, ढंढोरा पीटता रहता कि ये गलत हो रहा है, तो शायद एक साल दो साल पहले ही ये सुधार हो जाता।
आपकी अगर पोस्ट
लेकिन देर आए दुरुस्त आए, देर आए दुरुस्त आए।
नहीं, आपकी अगर वीडियो पोस्ट भी आ जाती तो भी लोग बच जाते,
हाँ, ये भी हो सकता था, लेकिन
मैसेज नहीं आया।
हाँ, ये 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 मैसेज गलत हो गया, ये ये ठीक नहीं रहा। चलिए कोई बात नहीं, मैं अभी मैडम को मुझे लेके जाना है, तो तो मैं अगर मैं इन समय आ गया तो शायद मैं आज की मीटिंग में अगर मैं इन टाइम आ गया तो मैं आ, उसमें पंजाबी का एक कर दूंगा आपके लिए।
ठीक है, ठीक ठीक है, okay okay, thank you very much sir.
Okay, जय भीम, नमो बुद्धाय।
जय विनोद है।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।